Friends, इस छोटी सी वीडियो में एक बहुत बड़ी चीज़ आज हम सीखने वाले हैं। जी हाँ, वो चीज़ Present Indefinite और Past Indefinite से रिलेटेड है। Present Indefinite और Past Indefinite में एक कंडीशन, एक शर्त ऐसी थी, मैंने बोला था कि इसके लिए अलग से वीडियो बना करके समझाऊंगा। जी हाँ, बहुत मायने रखती है ये ग्रामर या ट्रांसलेशन के अंदर। अच्छा, ये बात जो है वो किसी और टेंस से रिलेटेड नहीं है, ये सिर्फ Present Indefinite और Past Indefinite से रिलेटेड है। आप लोग अच्छी तरह जानते हैं कि मेरा सबसे फेवरेट एग्जाम्पल है कि राहुल क्रिकेट खेलता है, जो मैंने आपको Present Indefinite में दिया था और Past Indefinite में दिया था कि राहुल ने क्रिकेट खेला था। तो राहुल क्रिकेट खेलता है में हमने जो इंग्लिश बनाई थी वो फॉर्मूले के अनुसार राहुल प्लेस क्रिकेट बनाई थी। राहुल प्लेस क्रिकेट। अब जैसे कि आपने और दूसरे टेंस में भी सीखा है कि सब्जेक्ट के फ़ौरन बाद हेल्पिंग वर्ब आता है, तो यहाँ पे राहुल के बाद हेल्पिंग वर्ब क्यों नहीं आया? Do/Does में से कोई भी क्यों नहीं आया? वो इसलिए नहीं आया कि अगर हम हेल्पिंग वर्ब Do/Does लगा देते हैं तो सेंटेंस का मीनिंग चेंज हो जाता है। लेकिन ऐसा नहीं है कि वो Present Indefinite Present Indefinite ही ना रहे अगर Do/Does लगा दिया जाए तो। Do/Does लगा के भी सेंटेंस बनती है, लेकिन वो मीनिंग चेंज कर देती है। देखते हैं यहाँ पे एग्जाम्पल के साथ। राहुल क्रिकेट खेलता है, राहुल प्लेज क्रिकेट, ये तो एज इट इज़ है जैसे आपने Present Indefinite में सीखा था। अब अगला एग्जाम्पल है हमारा कि राहुल ने क्रिकेट खेला तो है, राहुल ने क्रिकेट खेला तो है, ये तो जो है वो जोर है, स्ट्रेस। English Language इसे स्ट्रेस के नाम से पहचानता है, स्ट्रेस दिया जा रहा है और इस स्ट्रेस के लिए हमने हिंदी में इस्तेमाल किया है शब्द तो। तो ये तो को English Language नहीं पहचानता है। और अगर हम हेल्पिंग वर्ब लगा देते हैं डू या डज में से कोई एक पॉजिटिव सेंटेंस में, तो तो का मीनिंग निकल आता है, स्ट्रेस बन जाता है। कौन सी इंग्लिश के अनुसार? ब्रिटिश इंग्लिश के अनुसार। ब्रिटिश इंग्लिश के अनुसार अगर आप हेल्पिंग वर्ब Present Indefinite या Past Indefinite में इस्तेमाल कर लेते हैं तो तो का मीनिंग निकल आएगा, स्ट्रेस बन जाएगा। तो स्ट्रेस हिंदी में हमने यहाँ पे तो से बनाया है, जोर बना दिया। राहुल ने क्रिकेट खेला तो है, खेला तो है भाई, मैंने देखा था, जोर हो गया ये। तो इस तो के लिए Do/Does का इस्तेमाल करना है और इसी वजह से Present Indefinite और Past Indefinite में हेल्पिंग वर्ब लगाना मना था, क्योंकि अगर हम हेल्पिंग वर्ब लगा देते तो ट्रांसलेशन के मीनिंग में फ़र्क आ जाता है। अगर helping verb Rahul does play कर देते तो, तो का मीनिंग निकल आता, लेकिन हमें तो मीनिंग चाहिए था राहुल क्रिकेट खेलता है। ब्रिटिश इंग्लिश के अनुसार पॉजिटिव सेंटेंस में हेल्पिंग वर्ब लगाना मना है, सिर्फ दो टेंस में, Present Indefinite और Past Indefinite में। तो अब चूंकि हमारा दूसरा जो एग्जाम्पल है उसमें तो लगा हुआ है, तो अब देखते हैं उसकी इंग्लिश कैसे बनेगी। सो, है तो Present Indefinite ये भी और ये भी। सो सेंटेंस हुई राहुल डज प्ले cricket. ये डज लग गया हेल्पिंग verb पॉजिटिव सेंटेंस में। जो आपने Present Indefinite जब मैंने सिखाया था तो आपने किसी भी सेंटेंस में शायद डस का इस्तेमाल करते हुए नहीं देखा था किसी भी पॉजिटिव सेंटेंस में, लेकिन यहाँ पे आप डस का इस्तेमाल करके मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर आप डू या डस लगा देते हैं तो वो टेंस से बाहर नहीं हो जाएगा, Present Indefinite से बाहर नहीं हो जाएगा, बस मीनिंग चेंज हो जाएगा। तो मीनिंग जोर वाला हो गया, तो वाला हो गया। राहुल ने क्रिकेट खेला तो है, इस तरह से मीनिंग बन जाएगा अगर हम हेल्पिंग verb लगा देते हैं तो। और हेल्पिंग verb नहीं लगाते हैं तो तो का मीनिंग नहीं आएगा, लेकिन जैसे ही तो का मीनिंग आ जाएगा तो हमें हेल्पिंग verb लगाना चाहिए। जैसे कि एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, तुम यहाँ आते तो हो। अगर खाली ऐसे कहा जाए कि तुम यहाँ आते हो, you come here हो जाएगा, लेकिन अगर तो का स्ट्रेस लगा दिया जाए, जोर लगा दिया जाए, तो हेल्पिंग verb का इस्तेमाल करना पड़ेगा और यू के अनुसार डू ले लो, यू डू कम हियर। इसी तरह से आप थर्ड पर्सन का एग्जाम्पल ले सकते हैं, वे कपड़े धोती है, शी वॉशेस क्लोथ्स, वे कपड़े धोती तो है, जैसे ही तो लगा देंगे आप तो हेल्पिंग verb लगाना पड़ेगा आपको, शी डज वॉश क्लोथ्स। अब ये जो डू के साथ आपने एस लगा दिया, ये डज बन गया, तो वो वॉश में जो एस लगा हुआ है वो फिर नहीं आएगा, क्योंकि शर्त ये भी होती है कि जब आप हेल्पिंग verb में एस लगा चुके हैं, यानी डू के अंदर एस लगाया है तभी वो डज बनाए, तो आप मेन verb में एस नहीं लगा सकते, क्योंकि फिर जितने भी चेंजेस होते हैं वो हेल्पिंग verb के साथ ही होते हैं। अगर ये एस वाला चेंज भी हमें करना होगा तो वो हेल्पिंग verb के साथ ही करना होगा। ऐसा नहीं है कि आप डू कर दें और वॉशेस भी कर दें, ऐसा नहीं हो सकता। वॉशेस को गलत मानता है English Language, हमें डू के साथ ही एस लगा के उसे डस कर देना होगा, फिर वॉश के अंदर एस कभी नहीं लगाना होगा। अगर हम वॉश के अंदर एस भी लगा देते हैं और डस भी लगाते हैं तो वो गलत हो जाएगा। तो हेल्पिंग verb या किसी भी तरह का चेंज सेंटेंस में होता है वर्ब के साथ तो वो हेल्पिंग verb के साथ ही होता है। तो ये एस लगा के जो हमने वर्ब को चेंज किया है, थोड़ा सा चेंज आया है, वो हेल्पिंग verb अगर है तो उसी के साथ लगेगा। और अगर हेल्पिंग verb नहीं है, मजबूरी के तौर पर जैसे Present Indefinite में मना था तो हमने प्ले का प्लेस किया था, तो वो चेंजेस करना लाजमी हो जाते हैं, राइट। अब हम चलते हैं पास्ट की तरफ। तो पास्ट के एग्जाम्पल भी हमारा इंतजार कर रहे हैं, जो है नंबर थ्री और नंबर फोर। पास्ट में, Past Indefinite में राहुल ने क्रिकेट खेला था। राहुल ने क्रिकेट खेला था, हम सब जानते हैं फॉर्मूले के अनुसार subject plus V two plus object. तो सब्जेक्ट हुआ राहुल, राहुल ले लिया हमने, फिर वी टू वर्ब की सेकेंड फॉर्म प्लेड कर दिया हमने, क्या, cricket. Subject plus V two plus object, ये तीन चीज़ें थी Past Indefinite के फॉर्मूले में और ये तीन चीज़ें हम यहाँ पे ले चुके हैं। राहुल प्लेड क्रिकेट, जी हाँ बिल्कुल सही हुआ, कोई भी गलती नहीं हुई यहाँ पे। लेकिन जैसे ही हमारी सेंटेंस ऐसी हो जाती है कि राहुल ने क्रिकेट खेला तो था, ये तो वाला जोर आ गया, स्ट्रेस आ गया, इसे बोलते हैं हम स्ट्रेस।
ये जो स्ट्रेस आ गया, जोर आ गया, इस जोर की वजह से अब हमें हेल्पिंग वर्ब इस्तेमाल कर लेनी होगी, जो कि मना थी Past Indefinite में भी। इसीलिए मना थी कि अगर हम लगा देते तो मीनिंग चेंज हो जाता सेंटेंस का, तो उसे मीनिंग बन जाता, राहुल ने क्रिकेट खेला तो था, ऐसा बन जाता। लेकिन चूंकि तो का मीनिंग नहीं देना होता है ब्रिटिश लैंग्वेज के अकॉर्डिंग पहली सेंटेंस में, पॉजिटिव सेंटेंस में, तो इसलिए वो मना करता है। लेकिन अमेरिकन इंग्लिश के हिसाब से ऐसा नहीं होता है। अमेरिकन इंग्लिश पॉजिटिव सेंटेंस में भी, नंबर वन वाली सेंटेंस में भी हेल्पिंग वर्ब मांग लेता है। किस टेंस की बात कर रहा हूँ मैं? Present Indefinite और Past Indefinite दोनों की। वहाँ पे अमेरिकन इंग्लिश की अगर बात होगी तो वहाँ पे हेल्पिंग वर्ब लगेगी, तो है या नहीं है इस बात से उसे कोई मतलब नहीं रहता है। लेकिन ब्रिटिश इंग्लिश जो मेन इंग्लिश होती है हमारी, जो हम ज़्यादातर हिंदुस्तान में सीखते हैं, वो यही है जो आज तक हमने सीखी, हमारे टीचर्स ने हमें सिखाई, वो यही है कि ब्रिटिश इंग्लिश के रूल्स लागू होते हैं ज़्यादातर। और रूल्स वूल्स का कोई ज़्यादा ऐसा कुछ फंडा, कोई चक्कर नहीं होता है। जब आप इंग्लिश सीख रहे होते हैं तो वो रूल्स धीरे धीरे आपको पता चलते रहते हैं। ऐसी कोई बहुत बड़ी बात नहीं है कि ब्रिटिश इंग्लिश कौन सी होती है या अमेरिकन इंग्लिश कौन सी होती है, राइट। इससे कुछ भी लेना देना कुछ खास नहीं होता है। थोड़े थोड़े रूल्स बदलते हैं, कहीं स्पेलिंग बदलते हैं, वो आप जब इंग्लिश सीखते जाएंगे धीरे धीरे आपको पता चल जाएगा। तो चलते हैं फिर अगले एग्जाम्पल की तरफ, जो है राहुल ने क्रिकेट खेला तो था। सो सबसे पहले हमें लिखना है सब्जेक्ट, जो कि है राहुल। उसके बाद चाहिए हमें हेल्पिंग वर्ब जो है did, Past Indefinite की। सो did इस बार हमने लगा दिया, सो राहुल Did. फिर चाहिए we to नहीं चाहिए, we one चाहिए, क्योंकि Did आ गया we to के तौर पे। जैसे कि अभी मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया कि जितने भी चेंजेस होंगे वो हेल्पिंग वर्ब के साथ होंगे। तो हेल्पिंग वर्ब we to कर दिया हमने, डू का Did कर दिया, तो मेन वर्ब को Did करने की ज़रूरत नहीं है। ऐसा नहीं हो सकता कि सर आप बोलो कि हेल्पिंग वर्ब को मैं Present Indefinite के अनुसार Do/Does कर देता हूं और मेन वर्ब को ही we to कर देता हूं, तो ऐसा नहीं हो सकता। जब हेल्पिंग वर्ब है तो आपको हेल्पिंग वर्ब को ही we to में बनाना होगा और मेन वर्ब को we one में लेके आना होगा। सो Did के बाद अब मेन वर्ब हमें we one में चाहिए, जो है play. So Rahul did play क्या? Cricket. Rahul did play cricket, Rahul ने क्रिकेट खेला तो था। जी हाँ, यही मीनिंग निकलता है इससे, इसीलिए मना था Past Indefinite में भी हेल्पिंग वर्ब लगाना, क्योंकि अगर आप हेल्पिंग वर्ब लगा देते वहाँ पे तो मीनिंग तो उसे निकल आता और तो उसे मीनिंग देना ही नहीं था, इसीलिए Past Indefinite में भी हेल्पिंग वर्ब मना था। तो फ्रेंड्स, आपने सबसे बड़ी प्रॉब्लम सॉल्व कर ली है आज, हेल्पिंग वर्ब क्यों मना है Present Indefinite में और Past Indefinite में, ये सीख लिया आपने। अगर लगा देते हैं तो क्या होता है ये भी सीख लिया आपने। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों का कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहा होगा, और कंफ्यूजन है फिर भी तो कमेंट बॉक्स में जाकर के आप अपनी प्रॉब्लम बता के उसका सोल्यूशन ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मेरा ख्याल है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, और पसंद आई इसलिए आप लाइक कर दें, और लाइक भी करें और शेयर भी करें, जिससे कि दूर दराज गांवों में बैठे हुए लोग, छोटे शहरों में बैठे हुए लोग इंग्लिश सीख सकें बिना पैसे के। फ्री ऑफ कॉस्ट पूरा कोर्स चल रहा है हमारे चैनल पे, ये आप लोग अच्छी तरह जानते हैं। तो इसलिए वीडियो को बहुत ज़्यादा लोगों तक फैला दें, क्योंकि हम लोग पूरा कोर्स आपको सिखा रहे हैं। जान लीजिए इस बात को, हम बार बार बता रहे हैं कि इस चैनल पर आपका इंग्लिश का पूरा कोर्स चल रहा है। आप लोग जो भी नए नए आए हैं वो हमारी नई वीडियो के साथ साथ पुराने लेक्चर्स भी देखते रहें, ताकि आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएं। Thank you very much guys, bye bye.